RELIANCE INDUSTRIES इंडिया का नंबर वन कंपनी है RELIANCE INDUSTRIES और क्वार्टर फोर में इतना अच्छा रिजल्ट देने के बावजूद भी RELIANCE INDUSTRIES का शेयर प्राइस ऊपर नहीं जा रहा है। एक ही प्राइस रेंज के अंदर ये फंसा हुआ है। लेकिन क्यों क्यों RELIANCE INDUSTRIES का शेयर प्राइस इतना प्रेशर में है? पहले जहाँ RELIANCE INDUSTRIES का शेयर 37 पी में मिलता था, वो अभी 24 में आपको अवेलेबिलिटी दिखा रहा है। साथ ही रिसेंटली इंडिया का number one YouTuber mister Pranjal Kamra RELIANCE INDUSTRIES के ऊपर एक वीडियो लाया था और वहाँ पे बताया है कि क्यों मिस्टर प्रांजल कमरा RELIANCE INDUSTRIES के अंदर निवेश नहीं कर रहा है। तो चलिए जानते हैं वो दो कारण जिसके चलते RELIANCE INDUSTRIES का शेयर प्राइस ऊपर की तरफ मूव नहीं हो रहा है। हालाँकि अगर आप RELIANCE INDUSTRIES का नेट प्रॉफिट के ऊपर नजर डालते हैं तो क्वार्टर टू क्वार्टर बेसिस ये 20% का ग्रोथ दिखाया है और ईयर ऑन ईयर बेसिस 18.3% का ग्रोथ दिखा चुके हैं। और RELIANCE INDUSTRIES का हर एक सेगमेंट यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके से अपने ईबीटा को पोस्ट किया है, यानी कि कंपनी का हर एक सेगमेंट यहाँ पे बहुत ही अच्छा काम कर रहा है। अगर RELIANCE INDUSTRIES के अंदर ग्रोथ देखेंगे तो कंपनी का जो डिजिटल सर्विसेज है वहां पे 38% का पिछले पांच सालों का सीएजीआर ग्रोथ दिखा चुका है। नेट प्रॉफिट के अंदर ये 91.5% का है, ये बहुत ही तेजी से ग्रो हो रहा है। रिटेल की बिजनेस देखेंगे तो रेवेन्यू के अंदर थर्टीन, थर्टी परसेंट का और नेट प्रॉफिट के अंदर 47.5% का फाइव, पांच साल का सीएजीआर ग्रोथ दिखा चुका है। कंपनी का जो कोर बिजनेस यानी कि एनर्जी का बिजनेस है वहां पे 7% का सीएजीआर एंड नेट प्रॉफिट के अंदर 5.6% का ग्रोथ है। उसके बावजूद भी RELIANCE INDUSTRIES का शेयर प्राइस उतना मूव नहीं कर रहा है, यानी कि एक प्राइस बैंड के अंदर यहाँ पे फंस गया है। उसका जो नंबर वन कारण है वो है कंपनी के ऊपर कर्जा। एक टाइम ऐसा था जहाँ पे RELIANCE INDUSTRIES अपने कर्जे को यहाँ पे नेट डेट फ्री कर दिया था, यानी कि कंपनी के पास इतना कैश था कि अपने, अ, नेट कर्जे को यहाँ पे कंप्लीटली जीरो कर सकता था। लेकिन पिछले दो सालों में RELIANCE INDUSTRIES ने यहाँ पे नए बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए अपने कैप, यहाँ पे जो कर्जा है उसको फिर से इंक्रीज किया है। तो आप ये स्लाइड को अच्छी तरह से देख लीजिए। फाइनेंशियल ईयर 2022 में जहाँ पे RELIANCE INDUSTRIES का एबिटा 1,25,000 करोड़ का था, वो बढ़ के विद इन वन ईयर 1,54,000 करोड़ में आ चुका है। हालाँकि कंपनी का नेट डेप्ट यहाँ पे 1 से नीचे है, यानी कि ईबीटा की अमाउंट के हिसाब से ये नीचे है, लेकिन उसके बावजूद भी कंपनी का जो नेट कर्जा है यहाँ पे ऑलमोस्ट चा-, अ, तीन गुना से भी ज्यादा हो चुका है। एक साल में कंपनी का नेट कर्जा जहाँ पे 34,800 करोड़ हुआ करता था फाइनेंशियल ईयर 2022 में, वो बढ़ के 1,10,000 करोड़ में पहुँच चुका है। लेकिन साथ ही कंपनी का जो कैश का प्रॉफिट है वो यहाँ पे बढ़ा है, लेकिन उस तेजी से यहाँ पे नहीं बढ़ा है।
Subscribe now and press the bell icon.
लेकिन ये नेट कर्जा बच-, बढ़ने के पीछे एक्चुअली मेन एक कारण है, वो है नए बिजनेस के अंदर कंपनी का कैपेक्स, यानी कि न्यू एनर्जी बिजनेस के लिए कंपनी का जो 70,000 करोड़ चाहिए होता है, तो ये कंपनी पैसा धीरे-धीरे एज अ लोन यहाँ पे उठा रहा है। उसी के कारण यहाँ पे कंपनी का जो कैपेक्स है वो 99,000 करोड़ से बढ़ के 1,41,000 करोड़ में पहुँच चुका है। यहाँ पे कंपनी का कैपेक्स सिग्निफिकेंटली इंक्रीज हुआ है। लेकिन इसमें जो अच्छी बात यह है कि कंपनी का जो कैश कंपनी कमा रहा है उसमें से 98% पैसा एज अ कैपेक्स यहाँ पे खर्चा कर रहा है, यानी कि कंपनी अपने कैपेक्स को लेके बहुत ही ज्यादा सीरियस है। तो न्यू बिजनेस के अंदर, अ, जो इन्वेस्टमेंट है उसके चलते कंपनी को कर्जा लेना पड़ रहा है, जिसके चलते कंपनी की जो नेट कर्जा है ये one second one lakh ten thousand crore में पहुँच चुका है। ये एक कारण है जिसके चलते इस RELIANCE INDUSTRIES का जो शेयर प्राइस है वो मूव उतना नहीं कर रहा है। उसके बाद दूसरा कारण जानने से पहले RELIANCE INDUSTRIES का बैलेंस शीट को थोड़ा सा देख लेते हैं। ग्रॉस डेप्ट यानी कि जो ओवरऑल कर्जा है वो मार्च 2022 तक two lakh sixty six thousand crore का था, वो यहाँ पे बढ़ के यानी कि 48,000 करोड़ नया जो लोन है वो विद इन दिस ईयर ले चुका है RELIANCE INDUSTRIES और ये पहुँच गया है three lakh fourteen thousand crore के आसपास। कंपनी के पास कैश कितना है, जहाँ पे two lakh thirty one thousand crore था उसमें से twenty seven thousand crore deploy किया गया है और अभी जो कैश है मार्च 2023 तक वो है two lakh four thousand crore के आसपास। तो ये दोनों को इसको निकाल देते हैं तो ये नेट कर्जा बच जाता है one lakh ten thousand crore के आसपास, जो 75,000 करोड़ इंक्रीज हुआ है विद इन वन ईयर। उसके बाद जो दूसरा कारण है जिसके चलते RELIANCE INDUSTRIES का शेयर प्राइस ऊपर नहीं मूव हो रहा है, ये 24 पी के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। दूसरा कारण है कंपनी का न्यू एनर्जी बिजनेस, यानी कि RELIANCE INDUSTRIES जो डिक्लेयर किया है कि 70,000 करोड़ इन्वेस्टमेंट करने वाला है न्यू एनर्जी बिजनेस के लिए, यानी कि renewable एनर्जी के लिए, वो जो कैपेसिटी रहेगा वो 100 गीगावाट का रहेगा 2030 तक। इंडिया का डिमांड कितना है 500 गीगावाट का, तो इंडिया का 20% जो सप्लाई है वो RELIANCE INDUSTRIES अकेला कर पाएगा। लेकिन इसका प्रॉब्लम है वो है आ, कोई भी यहाँ पे श्योरिटी नहीं है इस बिजनेस को लेके, इसीलिए रिटेल इन्वेस्टर से लेके बड़े-बड़े इन्वेस्टर में इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को लेके उतना एक्साइटमेंट नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि RELIANCE INDUSTRIES के लिए ये एक नया बिजनेस है, वहाँ पे कितना मार्जिन चार्ज कर पाएगा, कितना डिमांड रहेगा फ्यूचर में, किस तरह से इंडिया का पब्लिक इसको एक्सेप्ट करेगा, ये इसके ऊपर कोई भी क्लैरिटी नहीं दिखाई दे रहा है। और उसके ऊपर अभी तक इन्वेस्टमेंट हो रहा है तो उसको एक्शन में आते हुए भी बहुत टाइम लग सकता है। इसी कुछ कारण के चलते न्यू एनर्जी बिजनेस के लेके कोई भी एक्साइटमेंट मार्केट के अंदर उतना नहीं दिखाई दे रहा है, जिसके चलते RELIANCE INDUSTRIES का शेयर प्राइस उतना मूव नहीं कर रहा है। हालाँकि RELIANCE INDUSTRIES को लेके सारे जो ब्रोकरेज फर्म है वो बहुत ज्यादा पॉजिटिव है, कोई 2900 से लेके 4000 तक टारगेट दे रहा है इंडियन इवन वर्ल्ड जो ब्रोकरेज फर्म है उसने, लेकिन मार्केट के अंदर उतना डिमांड नहीं दिखाई दे रहा है RELIANCE INDUSTRIES का शेयर का। तो ये रहा दो कारण जिसके चलते RELIANCE INDUSTRIES का शेयर प्राइस यहाँ पे अच्छा रिटर्न नहीं दे रहा है पिछले एक या दो साल के लिए। तो अगर आपके पास RELIANCE INDUSTRIES का शेयर है तो अच्छी तरह से रिसर्च कीजिए, उसके बाद ही होल्ड कीजिए। हालाँकि ये पोजीशन बहुत ही स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा है, फ्यूचर में अगर कंपनी का जियो एंड रिटेल सेगमेंट डिमर्जर होता है तो कंपनी और भी ज्यादा अट्रैक्टिव हो जाएगा और वैल्यू अनलॉक भी यहाँ पे हो, हो सकेगा। तो अच्छी तरह से रिसर्च करने के बाद ही लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज वीडियो में इतना ही, see you on next video.